जिन प्रेम कियो ते नहीं प्रभु पायो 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 पतांजरी योग भी स्वामजी महराज ने शुरू किया था लिखना, लेकम शजय अधूरा ही रह गया, वह पूरा नहीं कर पाई, आठंगों का ये योग स्वामजी महराज ने नाम से यद्याधिक नहीं तो गम से कम पांच का वर्नन तो रख्यत्रकाश में किया ही हुआ है, मानों वो भी मानते थे कि जो इस महराज ने लिखा है, जो पालन करने के लिए कहा है, वे बहुत महत्वूर्न है, एक सादक के लिए है, जाहिए नाम का उबासक है, हट योगी है, ग्यान योगी है, ध्यान योगी है, भक्ति योगी है, हरी के लिए यम नियम का वालन करना, इस मुनी अधिय अवश्यक समझते हैं, नियम है, सादना समंध ही नियम, पांच यम है, पांच ये नियम है, पांच गुन, हमें समाज में एक साथ को कैसे रहना चाहिए, समाज के साथ कैसा वेबाहर करना चाहिए, उनके अंतरगत जो पांच गुन हैं, वे यम के अंतरगत हैं। अपनी व्यक्तिकत उत्थान के लिए, अपनी व्यक्तिकत उत्धार के लिए, अत्मिक प्रगती के लिए, कम से पांच गुन होने चाहिए, वे नियम के अंतरगत हैं। पांची गुन यम्न हैं, पांची पालन करने योगी तक नियम में हैं। आशन प्रणयाम प्रत्यहार धारना ध्यान इवं समाधि ये आठ अंग हैं, अस्तांग योग के वतंजली जीके। जान के मार्क पर चलने वाले योग के मार्क पर चलने वाले साथकों को तो ये सब कंठस्त हैं। और एक-एक गुन का यधा संभव मन को मार के एक-एक का पालन करने की ही इचिश्टा करते हैं। सत्य तो ये है, इन गुनों को धारन करना, इन गुनों को पालन करना ही उनके मुख साधना है। यम के अंत्रकत आज स्वामिज वहराज ने पांच गुनों के नाम लिये हैं। अहिंसा, सत्य का पालन करना, जोड़ी नहीं करनी, ब्रमिचरिय का पालन करना, इवं अनावश्यक संचे नहीं करना भौत एक पदार्थ होगा। अब परिग्रा है। आज एक ही पड़ा गया है अहिंसा। बहुत कठन काम है साधक्षिनों, स्वाम जी महराज जैसे महान संत भी स्विकार करते हैं। इसको परिभाष्ट करना बहुत कठन है कि अहिंसा क्या है और हिंसा क्या है। बराल हमें बहुत डिटेल्स में जानी की वश्यक्ता नहीं। हम तो छोटे साधक हैं और छोटे ही बन के रहना जाते हैं। ये आत्मिक उन्नती का चिन है कि अपने आपको छोटा मानना और छोटा ही बना के रखना। करना तीछे तीछे रहना ये भक्ति मार्क के अनुजाई के चिन हैं। ये आत्म उत्थान के चिन हैं। साधक परमात्मा की और जितना आगे बढ़ता जाता है उतना वे छोटा होता जाता है। उतना अपने आपको वे छोटा समझने लग जाता है। उसका एको उतना ही श्रिंक होने लग जाता है। बहुत दुबला पतला पड़ जाता है वे मानों ये अहुकार रूपी रोग, महा रोग बहुत ममूली सी पीरा जैसा रह जाता है ममूली सा दुख देने जैसा रह जाता है या ममूली सा रोग रह जाता है वे अपनी साधना से परमीश्वित के पास से इस रोग से रहित हो जाता है किसी को इस आदिक्षिनो अपने रहित अपने को छोड़के किसी को बुरा ना समझना किसी का बुरा ना सोचना ना किसी के लिए बुरा बोलना नहीं किसी का बुरा करना यह अहिंसा के अंत्रगत है नहीं किसी को बुरा समझना नहीं किसी का बुरा सोचना नहीं किसी को बुरा कहना और नहीं किसी का बुरा करना यह बत्ते एदि हमारे जीवन में उतर जाएं तो हम अहिंसा रूपी परमधरम का फालन कट रहे हैं बाकी सबाते हैं शारत चलुँ बहुत बड़ी बड़ी है सौम जी महराज लिखी है लेकन मिली ही कहा की बहुत कठिन है इसे समझना कि अहिंसा क्या है और हिंसा क्या है इस अंशार में रहते हुए अत्यव जो सार हमारी समझ में आया यही है कि किसी को बुरा समझना नहीं किसी का अनिष्ट सोचना नहीं किसी को अनिष्ट कुछ कहना नहीं और किसी का अनिष्ट करना नहीं यह आहिंसा के अंतरगती है इतना अच्छी तरह से पालन हो जाए साथ शेन तो अतीर सुन्दर है सत्य की महमा तो आप सब जानते ही हूँ यदि अंसा परमधरम है तो सत्य भी ऐसा ही है सत्य ही इश्वर है ऐसा स्वामिच माराज ने भी लिखा है प्रवुराम निभी कहा है सत्य ही इश्वर है सत्य का पालन करना सारजनो बहुत उच्च बात है यह भी जानना हमारे लिए बहुत कठन बात है परिभाशित करना वान इसे भी बहुत कठन है यह था सब्भू जितना हमसे हो सके उतना करना चाहिए एक राजा के पास माइना थी सोरी के पिंजरे में बंद मेवा इत्याती रोज उसे खाने को मिलता है बहुत अच्छा खाने को मिलता है इतनी सुक्सुवदा होने के बावजूद भी मैंना बहुत परसंद तो नहीं मैं पिंजरे में बंद नहीं रहना चाहती हम दों पिंजरे में बंद नहीं रहना चाहती है इस पिंजरे में बंद हैं तो बंदे हुए हैं इस पिंजरे से निकलना ही चाहते हैं दे रूपी पिंजरे से संसार रूपी पिंजरे से निकलना चाहते हैं इसे ही मुक्ति कहा जाता है इसे ही मुक्ति कहा जाता है मैंना भी यह चाहते है बंदन पसंद ने मजबूरी है किसी को उपसंद नहीं पसंद नपश्य पंश्य को उपसंद जाए हर एक परभीश्वर ने बहुत इंडिपेंडन्ट सुतंतर बनाया है और वे ऐसा ही जीवन वदित करना चाहता है मजबूरी हैं कमजोरी हैं उनके कारण हम बन जाते हैं पंशी यह बन जाता है साथ प्रमात्मय पेट दे दिया थी उसके आलिन पालन के लिए पशी पंशी को फिर वधन में पढ़ना पढ़ता है और मानम को भी वधन में पढ़ना पढ़ता है मजबूरी हैं कमजोरी बहुराल चाहता कोई नहीं इस सब के बावजूद ही हर कोई चाहता है कि हमें मुक्त होना है मैंना भी परसनल है किसी संत महत्मा से बोलिया, सुन लिया मैंना ने सब्त बोलने वादा यक्ति मुक्त होके रहे आ बात पर ले बंद ले अब मुझे कोई कहीं से सकते बोलने का अफसर मिले तो मेरा कल्यान हो राजा साब को कोई व्यक्ति मिलने के लिए आये है राजा साब इसे मिलना नहीं जाते तो मैंना का पिंजरा गेट पर ही है मैंना को कहते हैं मैंना इने बोल तो राजा स्वाब ने कहा है कि राजा स्वाब घर पर नहीं है याद कर ले व्यक्ति जैसी ही आया जैसा सुदा था वैसे को वैसे ही मैंने नहीं कह दिया राजा स्वाब ने कहा है मेरी परसी कहे दो कि राजा स्वाब घर पर नहीं है सबाशी देने की बजाए कुर्द हुए हुकम दिया इस मैना को इस पिंजरे से यहाँ से मेरे घर से निकाल दिया जाए मेरे महल से निकाल दिया जाए पिंजरा खुला मैना उठ गई वाह किसी पेट पर बैठ के तो घोशना करती है जिद्दगी में एक वार सत्य मिला तो पिंजरे से मुक्ति मिले जो कोई जीवन भार सत्य बोलेगा उसे मुक्ष मिलके रहेगा मैं ना कहती है मैं लिक के देती हूँ मैंने जिद्दगी में एक वार सत्य का पालन किया है और तदकाल उने पिंजरे से मुक्त हो गई इसे बोलने का प्रताप है ऐसे ही सादिक चुनों सादिक पॉलिंग पर अनीक छुट छुटी कहा लिया है जो हमें प्रीज ना देती है हमें प्रीज प्रीज करती है अदिक से अदिक जिपना फूस के संसार है सादिक चुनों हमारी बहुत कमजोरियां हैं हमारी बहुत मजबूरियां है और परमात्मा इस पाग को जानता है भरहाल जो इन कमजोरियों इन मजबूरियों को लंग जाता है वे तो पार है ही है उसके लिए उसके उधार के लिए परमात्मा को भी कोई बहुत यतन नहीं करना पड़ता या तिन तो हमारे जैसे निकम्मों के लिए करना पड़ता है जो जगा जगा पर अपनी मजबूरी अपनी कमजोरी के कारण गर जाते गरस्त लिए एक सिंसारी के लिए सादक चिनों कोई और भी कल्प है नहीं जगा जगा पर उसे तो आदमी क्या करें बहुत कफिन काम है एक संसारी के लिए ऐसा जीवन यापन जैसा कि महरश्य पतांजली ने लिखा है स्वाम जी महराज ने लिखा है महरश्य पतांजली ने लिखा लिखा फर्जियों कि स्वाम जी महराज ने लिखा है इसको वक्ति प्रकाश में इंग्लूट किया है तो हमारा कृतब बनता है कि यथा संभव ही नहीं हमारा भरसक प्रियतन होना चाहिए कि जो गुन स्वामची महराज ने वर्णन किये हैं उनको जीवन में उतारना चाहिए उनका अनुपालन करना चाहिए स्वामची महराज ने थोड़ी जगह पर स्वष्ट भी किया है यदि एक घरस्ट को बर्मचारी का पालन करना है तो स्वामची महराज एक घरस्ट बर्मचारी को कैसे प्रिभाशित किया जाता है उसके भी प्रिभाशा लिखते हैं स्वष्ट करते हैं ऐसा गरस्त जो है वे बर्मचारी की कहलाने योग है सब चीज स्वामजी महराइच ने मानो वे हमारी गठनाईयों को एक गरस्त की गठनाईयों को भली भानती जानते हुए स्वाश्टी करन किया हुआ है ताकि हम उनका अनुपालन कर सकें और उसे लाप ले सकें तो यहीं स्वाप करने की अजाज़त दीजिएगा दीपावली के इस महानबर्व पर सादक्षे ने आज फिर आपको बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं तो कल सुवे प्रस्थान करूँ तो सारे ही उससर आज का छोड़के सारे ही उससर बिरबाद में होंगे तो आज आप सब को बहुत बहुत शिब का मनाई मंगल का मनाई बढ़ाई देता हूँ